waris punjab de का प्रमुख अमृतपाल खडूर साहिब से लोकसभा का चुनाव लड़ रहा है। उसके चुनाव लड़ने के फैसले से एक तरफ जहां मतदाताओं में काफ़ी हलचल है, वहीं दूसरी तरफ कई मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल पार्टियां भी सकते में है। सबसे ज़्यादा सकते में है शिरोमणि Akali Dal, जो इस चुनाव क्षेत्र से नौ बार चुनाव जीत चुकी है। दो हज़ार उन्नीस में Akali Dal यहां से चुनाव हार गया था क्योंकि ये सीट तैंतालीस फीसदी वोट लेकर कांग्रेस ने जीती थी। दरअसल दो हज़ार उन्नीस में खालिस्तानी समर्थकों और Akali Dal के मतों के बीच में जो विभाजन हुआ था उसका फायदा कांग्रेस को हुआ था और मत बंटने से एक तरफ जहां Akali Dal चुनाव हार गया, कांग्रेस की जीत हुई थी। लेकिन अब की बार खालिस्तानी समर्थक इस सीट पर नजर बनाए हुए हैं। amritpal singh द्वारा चुनाव लड़ने का फैसला करने के बाद Akali Dal सकते में है और अब हमलावर भी हो गया है। आपको बता दें कि अमृतपाल ने जैसे ही चुनाव लड़ने का फैसला किया, शिरोमणि Akali Dal के उम्मीदवार विरसा सिंह वल्टोहा ने उनके परिवार से संपर्क किया। उनको उम्मीद थी कि amritpal singh Akali Dal के हक में चुनाव नहीं लड़ेंगे और अपना फैसला वापस ले लेंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। amritpal singh के परिवार ने चुनाव लड़ने का फैसला था उस पर वो अड़े रहे और अब amritpal singh बतौर आज़ाद उम्मीदवार खडूर साहिब से चुनाव लड़ रहा है। Akali Dal की दूसरी बड़ी फिक्र यह है कि Akali Dal को यह डर है कि जिन मुद्दों पर Akali Dal अपनी राजनीति करता है उन्हीं मुद्दों को चुराकर अब amritpal singh उनके परंपरागत वोट बैंक में सेंध लगा सकता है। ये फिक्र सिर्फ Akali Dal की नहीं है, कांग्रेस और आम आदमी पार्टी की भी है, लेकिन ये सभी पार्टियां अमृतपाल के खिलाफ मुखर नहीं है। मुखर है तो शिरोमणि Akali Dal. Akali Dal के मुखिया sukhbir singh badal ने सीधा हमला बोलते हुए अमृतपाल से कुछ सवाल पूछे हैं। सबसे पहला सवाल ये पूछा है कि जब आप भारतीय संविधान में यकीन नहीं रखते तो फिर आप चुनाव क्यों लड़ रहे हो। उन्होंने अमृतपाल से यह भी पूछा है कि एक साल पहले तक ना तो आपने सिखी का चोला पहना था, ना आपने सिख धर्म में आस्था जताई थी और ना ही आप सिखों के मसीहा बने थे। फिर एक साल में ऐसा क्या हो गया कि आपको खालिस्तानी समर्थक होते हुए भी अब भारतीय संविधान के अंतर्गत चुनाव लड़ने का फैसला लेना पड़ा। sukhbir singh badal ने एक और आरोप अमृतपाल पर लगाया है, वो ये कि वो केंद्रीय एजेंसियों का एक नुमाइंदा है, केंद्रीय एजेंसियों के संपर्क में और उसी संपर्क में, उसी प्रभाव में आकर वो चुनाव लड़ रहा है। हालांकि उसके परिवार ने और उसके, अ, जो समर्थक हैं उन्होंने इन आरोपों को सिरे से खारिज किया है। अब सवाल ये उठता है कि शिरोमणि Akali Dal को अमृतपाल से इतनी ज्यादा चिंता क्यों हो रही है? उसके चुनाव लड़ने से शिरोमणि Akali Dal इतना फिक्रमंद क्यों है? आपको बता दें कि शिरोमणि Akali Dal khadoor sahib से कम से कम नौ बार चुनाव जीत चुका है और पिछले चुनाव के आंकड़ों की अगर बात करें तो कांग्रेस को तैंतालीस फीसदी से ज्यादा मत गिरे थे, शिरोमणि Akali Dal को तीस फीसदी से ज्यादा, और परमजीत कौर खालड़ा जो खालड़ा जो सिख सिखों के कह लीजिए ह्यूमन राइट्स के एक्टिविस्ट थे, उनकी पत्नी है, उनको 20 फीसदी मत गिरे थे। अब ये 20 फीसदी मत अमृतपाल को मिल सकते हैं क्योंकि परमजीत कौर खालड़ा ने अब की बार चुनाव न लड़ने का फैसला किया है। पिछले बार वो तीसरे स्थान पर रही थी और सीधा सीधा माना जा रहा है कि amritpal singh को उनके नाम चुनाव लड़ने से सीधा सा फायदा होगा। दूसरा बड़ा फायदा अमृतपाल को जो हो सकता है वो ये कि शिरोमणि Akali Dal अमृतसर के सिमरनजीत सिंह मान ने यह फैसला किया है कि उनकी पार्टी के उम्मीदवार अब वहां से चुनाव नहीं लड़ेंगे और वो amritpal singh का समर्थन करेंगे। amritpal singh को अब ये दो बड़े समूह द्वारा जो समर्थन दिया जा रहा है उससे राजनीतिक पार्टियों की चिंताएं बढ़ गई है। Akali Dal को यह खतरा है कि अगर amritpal singh को इतना समर्थन मिलता है तो उसका परंपरागत वोट बैंक टूट सकता है, उसमें सेंध लग सकती है। ये फिक्र सिर्फ शिरोमणि Akali Dal को नहीं है, कांग्रेस और आम आदमी पार्टी को भी है। कांग्रेस पिछली बार सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी थी, तैंतालीस फीसदी मत प्रतिशत बहुत ज्यादा होता है। अब यही लग रहा है कि amritpal singh का जो समर्थन है वह कहीं ना कहीं इन पार्टियों को नुकसान पहुंचाएगा। amritpal singh के अकाउंट में भले ही एक हजार रुपए हों, लेकिन उनका कैंपेन इस वक्त संभाल रही है परमजीत कौर खालड़ा और कैंपेन में जो भी खर्चा आ रहा है वो भी आम आदमी जुटा रहे हैं। अमृतपाल के पिता तरसेम सिंह ने यह कहा है कि परिवार ने अभी तक कोई खर्चा नहीं किया, जो भी खर्चा हो रहा है वो amritpal singh के समर्थक कर रहे हैं। वहीं प्रशासन भी सचेत है। प्रशासन ने amritpal singh के समर्थकों के कई व्हाट्सएप ग्रुप पर बैन लगा दिया है और अब नजर रखी जा रही है कि amritpal singh को जो पैसा आ रहा है, चुनावों के लिए जो मदद आ रही है, वो कहां से आ रही है। क्या पाकिस्तान से तो नहीं आ रही है? अब एजेंसियां सतर्क हैं और इस पर नजर रखे हुए हैं। और वहीं दूसरी तरफ शिरोमणि Akali Dal भी हमलावर है, उसकी चिंता भी जायज है। देखना दिलचस्प होगा कि क्या शिरोमणि Akali Dal अपना परंपरागत वोट बैंक रिटेन कर सब कर पाता है और कांग्रेस क्या अपने गढ़ को बचा पाती है, या फिर amritpal singh खालिस्तानियों का समर्थन लेकर यहां पर जिस तरह से डंका बजा रहा है, चुनाव जीतने में कामयाब होता है। ये चुनाव परिणाम बताएंगे। फिलहाल पहली जून पर सबकी नजरें हैं, जब वहां पर वोट गिरेंगे और चार, चार जून को परिणाम आएंगे। कैमरा पर्सन अमन गुप्ता के साथ मनजीत सहगल, चंडीगढ़, आज तक।